Hello friends, the Healthcare Today में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे PCOD के बारे में। PCOD जो आज के टाइम पे एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम बन चुकी है, लेडीज़ के अंदर इतना कॉमन हो गई है ये प्रॉब्लम कि आप किसी भी गायनेकोलॉजी क्लिनिक पे जाएंगे तो आपको PCOD की पेशेंट की भीड़ देखने को मिलेगी वहाँ पे। लेकिन दोस्तों, ये कोई बीमारी नहीं है, ये एक सिंड्रोम है। ये आपके गलत खान-पान की वजह से, आपके गलत लाइफस्टाइल की वजह से आपके अंदर पैदा होती है। जैसे पेशेंट हमारे पास आती हैं, पेशेंट हमें कहते हैं सर हमें PCOD है जिसकी वजह से हमारा वेट बढ़ गया है, हमारे चेहरे पे बाल आना स्टार्ट हो गए हैं, हमें पीरियड्स टाइम से नहीं आ रहे हैं, या फिर पीरियड्स के टाइम पे पेन होता है, या बहुत बार कंसीव करने में भी इसकी वजह से प्रॉब्लम आती है। तो इसके लिए सबसे पहले आपके लिए जानना ये ज़रूरी है कि इस प्रॉब्लम की वजह से आपको बाकी सारी समस्याएं नहीं आई है, आपका मोटापा, आपके फेशियल हेयर, ये सब चीज़ें नहीं आई है। आपके मोटापे की वजह से और आपके गलत लाइफस्टाइल की वजह से आपको ये बाकी सारी प्रॉब्लम्स आ रही है। PCOD होता क्या है? PCOD मतलब पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज़, यानी ओवरी में जब एक एग बनता है, वो एग बन के फैलोपियन ट्यूब के थ्रू यूट्रस में आ जाता है, जो एक हेल्दी एग होता है। लेकिन बहुत बार क्या होता है, वो एग्स पूरे मैच्योर नहीं हो पाते और वो छोटे-छोटे फॉलिकल्स ओवरी के चारों साइड में इकट्ठे हो जाते हैं, जो एक सिस्ट की तरह, एक गांठ की तरह दिखने लग जाते हैं। उसी को हम PCOD कहते हैं। तो दोस्तों, वैसे तो इसके लिए किसी मेडिसिन की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर आपकी स्टार्टिंग स्टेज है, आपके पीरियड्स कभी-कभार मिस हो रहे हैं या बहुत जल्दी आ रहे हैं या बहुत लेट आ रहे हैं, तो हो सकता है कि आपको PCOD की प्रॉब्लम हो। इसको अगर आप अपने लाइफस्टाइल को चेंज कर लेंगे तो उसी से आप अपनी PCOD की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। आजकल का लाइफस्टाइल आपने देखा है, कॉर्पोरेट लाइफस्टाइल है, लोग किसी भी तरह की मेहनत नहीं करते हैं, हर, हर किसी की सिटिंग जॉब है, डेस्क जॉब है, पूरा दिन ऑफिस में बैठे रहते हैं, घर पे भी कुछ वर्कआउट नहीं करते हैं और जंक फूड का भी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है, जिसकी वजह से फीमेल्स के अंदर, लेडीज़ के अंदर उनके जो सेक्सुअल हार्मोन्स है वो इम्बैलेंस हो जाते हैं और जिसकी वजह से फिर ये PCOD की प्रॉब्लम शुरू होती है। तो सबसे पहले अगर आप सिर्फ तीन काम कर लेंगे तो आपको किसी मेडिसिन की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। सबसे पहला काम, अपना वज़न कम कीजिए। आप अपना पाँच से दस परसेंट वेट भी कम कर लेंगे। मान लो अगर आपका वेट सिक्सटी के जी है, साठ किलो है, और अगर आप तीन से छः किलो वज़न भी कम कर लेंगे तो भी काफ़ी है, तो भी ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। सेकेंडरी, अगर आप अपनी डाइट पे ध्यान देंगे, अगर आप जंक फूड अवॉइड कर दें, मैदे से बनी चीज़ें अवॉइड करते हैं और घर का बना हेल्दी खाना खाएं, तो उससे भी आपकी PCOD की प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है।
तीसरा होता है एक्सरसाइज। अगर आप रोज़ 10 से 15 मिनट भी कुछ भी एक्सरसाइज कर लें, ज़रूरी नहीं है आपको बहुत ज़्यादा हैवी वर्कआउट करना है, आप जस्ट वॉक भी कर सकते हैं, थोड़ी रनिंग कर सकते हैं, या घर बैठ के कपालभाति योगा कर सकते हैं, रस्सी कूद सकते हैं, कुछ भी एक्सरसाइज कीजिए जिससे कि आपकी बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन बढ़े, आपका मेटाबॉलिज्म बढ़े, ताकि आपके जो हार्मोन्स है बॉडी के वो रेगुलर रहें, वो इम्बैलेंस ना रहें। तो इन तीन चीज़ों से आप PCOD से अपने आप को बचा सकते हैं। इसके बाद भी बहुत से केसेस ऐसे होते हैं जिनमें ये प्रॉब्लम बहुत पुरानी हो जाती है, क्रोनिक हो जाती है, जिसमें सिर्फ लाइफस्टाइल चेंजेस करने की वजह से ये ट्रीट नहीं हो पाता। तो उन केसेस में हमें कुछ मेडिसिन्स की नीड पड़ती है। ऐसा सिर्फ 20% केसेस में ही होता है। तो अगर आपकी प्रॉब्लम भी ज़्यादा क्रोनिक है और आप डाइटिंग करके भी, अपना वेट कम करके भी और एक्सरसाइज वगैरह करके भी फिर भी इस चीज़ से निजात नहीं पा रहे हैं, तो उसके लिए मैं आपको एक आयुर्वेदिक नुस्खा बता रहा हूँ, वो आप अपने घर पे तैयार कर सकते हैं। किसी भी आयुर्वेदिक स्टोर से आपको वो दवाइयाँ आसानी से मिल जाएगी, उनको ला के आप घर पे इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे आपकी काफ़ी हेल्प होगी और आपकी PCOD की प्रॉब्लम इससे सॉल्व हो जाएगी। तो दोस्तों उसके लिए आपको क्या लेना है वो आप लिख लीजिए, कहीं नोट कर लीजिए ताकि आप कुछ भी भूलें ना। उसके लिए आपको लेना है कांचनार छाल, कांचनार छाल का चूर्ण 60 ग्राम लेना है। हरमल बीज का चूर्ण वो आपको 30 ग्राम लेना है। लोद्र चूर्ण वो भी आपको 30 ग्राम लेना है। दसमूल चूर्ण वो आपको 60 ग्राम लेना है। उलट कंबल चूर्ण ये आपको किसी पंसारी के पास मिलेगा, वो आपको 30 ग्राम लेना है। और इसमें आपको 300 mg milligram यानी वो आपको लेनी है ताम्र भस्म, ये भी किसी भी आयुर्वेदिक स्टोर पे आसानी से अवेलेबल होती है। तो इन सभी चीज़ों को आपको लेना है, उनको अच्छे से कूट पीस के उनका एक पाउडर तैयार करना है, फाइन पाउडर तैयार करना है। और उस पाउडर को आपको सुबह शाम एक एक चम्मच दूध के साथ या फिर शहद के साथ लेना है। इसके साथ एक टैबलेट आती है रज परिवर्तनी वटी। बहुत से लोगों में ऐसा होता है कि PCOD की वजह से उनको पीरियड्स की प्रॉब्लम हो जाती है, उनके पीरियड्स रेगुलर नहीं आते, तो उसके लिए रज परिवर्तनी वटी एक गोली सुबह शाम आपको लेनी है और एक चंद्र प्रभा वटी टैबलेट ये एक गोली दिन में 3 बार लेनी है। तो ये आपके PCOD को भी ख़त्म करने में हेल्प करेंगे, आपके पीरियड्स को भी रेगुलर करेंगे, आपके जो एग्स बनते हैं, अगर आप कंसीव करने का ट्राई कर रहे हैं, आप आपके जो एग्स बनते हैं वो भी आपके हेल्दी एग्स बनेंगे और आपको कंसीव करने में काफ़ी हेल्प करेगा।
तो ये सभी दवाइयाँ आप अपने अपने आसपास के किसी भी आयुर्वेदिक स्टोर से लीजिए, किसी भी पंसारी से ले सकते हैं। घर में इसे बनाइए, इस्तेमाल कीजिए। अगर आपके पास ऐसी सुविधा नहीं है, आपके आसपास कोई मेडिकल स्टोर नहीं है आयुर्वेद का या पंसारी शॉप नहीं है, या आपको बनाने में किसी भी तरह की परेशानी आ रही है, तो आप इसके लिए हमसे संपर्क कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जुड़े रहिए हमारे साथ। हम रखें आपका ख्याल।